Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं twelfth standard Maharashtra board history के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ओके, 2022 वाले बोर्ड के लिए। सो, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक सजेशन देना चाहूँगी कि अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो और आपने प्रीवियस वीडियो इससे जो एग्जैक्टली एक वीडियो मैंने पहले अपलोड किया है वेटेज का, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है तो पहले आप लोग वो देख लो, क्योंकि उससे ही आप लोगों को पता चलेगा कि कौन सा चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आने वाले, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले, एंड then उसके हिसाब से आप लोग अपनी स्टडी और अपनी क्वालिटी बढ़ाओगे, प्रोडक्टिविटी बढ़ाओगे कि कौन सा पहले रखना है कौन सा बाद में रखना है। अगर आप लोगों का नहीं हुआ है पढ़ के तो सबसे पहले क्या पढ़ना वो आपको उससे पता चल जाएगा। और मैंने उसमें ये भी बताया है कि chapter number 1 and chapter number 2, chapter number 4 and chapter number 8 and 10 are most important chapters. Okay, ये पांच आप लोगों ने अगर पढ़ लिया तो आपकी 0% चांस है कि आप history में फेल हो गए। ओके, 0% चांस है अगर पढ़ लिया तो फेल हो गए, यानी कि चांस है ही नहीं कि फेल हो गए। मैं थोड़ा सा ट्विस्ट करके बोल देती हूँ, सॉरी, मुझे थोड़ा सिंपल जाना चाहिए। ओके, अब से मैं ध्यान रखूँगी। सो, चलो ठीक है, हम लोग आते हैं अभी जिसलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया है। सो, हम लोग history के इम्पोर्टेंट चैप्टर्स से जो भी मतलब सॉरी history के जो भी importantquestion है वो चैप्टर वाइज देखते जाएंगे, ओके, वन बाय वन करके। सो, यहाँ पर देखो जो चैप्टर नंबर 1 दिख रहा है आप लोगों को, renaissance in Europe and development of science, इसका ये first question, European crusades, second industrial revolution, third all travellers their name and the area they discovered. ये देखो टेक्स्ट बुक में नहीं है, क्वेश्चन पीछे नहीं है जो हमें एक्सरसाइज दी गई होती है, ये बीच में है और ये बहुत मैटर करता है ये वाला क्वेश्चन, इसमें से बहुत चांसेस है कि पूछा जाएगा, अ, एम सी क्यूज़ वगैरह, मैच the pairs वगैरह, इसमें से बहुत कुछ पूछा जाएगा, इसलिए ये एकदम अच्छे से आप लोग इस चीज़ के लिए प्रिपेयर है। पूछ सकते हैं कि किसने क्या फाइंड किया था, कहाँ पर कौन सी डिस्कवरी की गई थी, ओके, किसने क्या किया था, वास्को द गामा ने क्या किया था, एंड हमने बहुत से पढ़े हैं, चैम्पियन जेम्स कुक थे, लुइस एंटोनी एंड बेंगवेला थे, बहुत से लोगों का पढ़ा है हमने, मैंगो पार्क, ओके। सो ये आप लोग प्रिपेयर रखो, इसमें बहुत से एम सी क्यूज़ वगैरह पूछ सकता है। And then fourth textile industry and last one metallurgy. तो ये जो पांच है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से बहुत कुछ आ सकता है। देखो चाहे वो शॉर्ट नोट्स हो, लॉन्ग आंसर हो या जो भी हो, मैं जो क्वेश्चन आप लोगों को दिखा रही हूँ इंपॉर्टेंट में, उसमें से आप लोगों को कुछ भी पूछा जा सकता है। और ये मैं किस बेसिस पर बोल रही हूँ कि ये importantquestion है, क्या ये मैं खुद से बोल रही हूँ? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखो पिछली बार तो हमारे बोर्ड्स हुए नहीं है, हम्म, लेकिन इससे पहले अभी देखो हमारा सिलेबस भी चेंज हुआ है और इस बार बोर्ड्स भी नहीं हुए थे लास्ट टाइम, तो इससे पहले जो थे हमारे बोर्ड्स जैसे कोरोना से पहले नॉर्मली जाते थे, तो ये कुछ कुछ टॉपिक्स ही चेंज हुए हैं सिलेबस में, पूरा का पूरा सिलेबस नहीं चेंज हुआ है। तो जो कुछ कुछ टॉपिक्स चेंज हुए हैं उसके अलावा जो भी नॉर्मली पूछा जाता है बोर्ड्स में, मैं वो आप लोगों को बता रही हूँ, ओके। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये क्वेश्चंस, क्योंकि हर साल इसमें से पूछा जाता है, ओके। एक्सेप्ट ये जो कोरोना जब से चालू हुआ है तब नहीं पूछा जा रहा है, बाकी उससे पहले ये जो टॉपिक अभी थोड़े बहुत चेंज हो गए हैं लेकिन बहुत से पहले जैसे ही है, इसीलिए मैं ये बोल रही हूँ कि ये सारे importantquestion है, ये एनालिसिस करके मैंने आप लोगों को बताया है, ओके। सो हमने फर्स्ट चैप्टर के पाँच क्वेश्चंस देख लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, I mean next chapter पे आते हैं। So chapter number two, European colonialism, okay. So इसमें ये फर्स्ट हमारा हो गया colonialism meaning and nature, okay. Meaning भी पढ़ो कॉलोनियलिज्म का, नेचर भी पढ़ो। Second, causes of the rise of colonialism and third, consequences of colonialism. Colonialism का रिजल्ट क्या आया था हमें वो भी बताना है। And then this one, American war of independence, okay. So ये पाँच, अ, ये चार भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये इससे भी बहुत कुछ पूछा जाता है। कॉलोनियलिज्म आप लोगों को ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्वेल्थ में ही दिख रहा है, आप लोगों को वो आगे अगर आप history पढ़ने वाले हैं तो वो बहुत जगह आप लोगों को आगे दिखते ही जाएगा, ओके। चलो ठीक है, अभी ये चैप्टर हमने डिस्कस कर लिया। अभी chapter number three, chapter number three, India and European colonialism, okay. First question, what were the rights given to the United East India Company by the Dutch government? ये वाला क्वेश्चन देखो पढ़ लेना आप लोग, इसमें बहुत चांसेस है कि ये जो लॉन्ग आंसर्स होते हैं ना, आंसर इन डिटेल्स, उसमें ये पूछ सकता है। And this question, the Indian rulers had to obtain cartas. Cartas तो एकदम ही डिटेल में पढ़ लेना, ओके। एक एक चीज़ कार्तास की जान लो, कुछ भी पूछ सकता है, okay. And this one, what are the places where Portuguese, wait, हाँ, where Portuguese establish their colony, okay. So ये तीन भी हम लोगों ने क्वेश्चंस देख लिए चैप्टर थ्री में के, ओके। मैंने आप लोगों को बता दिया है कि कार्ताज आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ना है। और ये जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, what were the rights given to the United East India Company by the Dutch government, ये आंसर इन डिटेल में आने के बहुत सारे चांसेस हैं, जो, जो हमारा क्वेश्चन नंबर लास्ट में हमें क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें, okay. Now next chapter, chapter number four, colonialism and the Marathas.
First question, Chhatrapati Shivaji Maharaj built naval force. Second, Maratha policies were anti-colonial. And the third one, why did the strongest Maratha rule in the India come to the end? Okay, so इसको बहुत इंपॉर्टेंस दो, ये वाले क्वेश्चंस को बहुत इंपॉर्टेंस देनी है, ये बहुत अच्छा खासा आंसर है। ओके, देखो हम लोगों ने पढ़ा है कि मराठास के अपने बीच में ही कॉन्फ्लिक्ट होने लगे थे, मतलब बोलते हैं ना कि उन लोगों की यूनिटी टूट गई थी, अपनी फैमिली में ही हो रहा था कि मुझे ये पद चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, और आपस में ही लड़ रहे थे, कुछ एकता नहीं थी, एक दूसरे के दुश्मन बन गए थे। और ऐसी बहुत सी चीज़ें हुई थी कि मतलब कोई शिवाजी महाराज थे जो बहुत मास्टर प्लान करते थे सब, लेकिन उनके बाद जो थे बहुत कम ही लोग थे जो अपना दिमाग लगा पा रहे थे। बाकी जो भी आ रहे थे वो सिर्फ क्या सोच रहे थे कि हमारा फ़ायदा, और अपने एडवांटेज के चक्कर में सबका सभी बर्बाद कर दिया। Okay, and this one last fourth question, the third battle of Panipat. Okay, आप लोगों को ये भी पढ़ना है, ये भी टेक्स्ट बुक के बीच का है। ओके, ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, ये भी पढ़ लो, वैसे तो सारे ही इंपॉर्टेंट है इसीलिए इसे इंपॉर्टेंट बोल रहे हैं। चलो ठीक है, अब हम चैप्टर नंबर फाइव पर आ जाते हैं। India social and religious reform. First question, what were the social reformers on which Raja Ram Mohan Roy put a great emphasis? Emphasis मतलब कि मतलब बहुत इंपॉर्टेंस दिया राजा राम मोहन ने। ओके, सो ये क्वेश्चन आप लोगों को टेक्स्ट बुक में ये सारे आंसर्स मिल जाएंगे, आप लोग वहाँ से देख लो। ओके, अब मैं आंसर भी बताऊंगी तो आप लोग को कुछ भी थोड़ा भी एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा, इसलिए आप डालोगे एफर्ट तो आप लोगों को पता भी चलेगा कि अच्छा ये आंसर यहाँ पर ये फर्स्ट चैप्टर का, अच्छा ये वाला टॉपिक था, ये तो मैंने पढ़ा हूँ, मुझे आता है, चलो ये तो आसानी से हो जाएगा। तो आप लोगों को थोड़ा ऐसा भी लगेगा, इसलिए खुद से आंसर सर्च करो और पढ़ो, और ये टेक्स्ट बुक का ये ईजिली मिल जाएगा this one. Now second question, discuss the role played by reli-, religious reformers organizers in the field of religious awakening. First, Prarthana Samaj, B. Satyashodhak Samaj, C. Arya Samaj and D. Ramakrishna Mission. तो ये क्वेश्चन का हमें वन बाय करके फर्स्ट हमने लिखे एंड प्रार्थना समाज में जो भी है डिटेल हमें उसका आंसर दे देना है, एंड then वो कंप्लीट हुआ तो बी से शुरू करना है, हेडिंग डालना है बी सत्याधक सत्याशोधक समाज, एंड then उसके बारे में हमने सारा लिख दिया, ऐसे ही सबको करते जाना है। ओके गाइस, ये देखो ये भी टेक्स्ट बुक के बीच का है, सॉरी टेक्स्ट बुक के बीच का है, एक्सरसाइज का नहीं है। ओके, आप लोगों को इसको थोड़ा दिमाग लगा के लिखना पड़ेगा वन बाय वन करके सारे, लेकिन ये टेक्स्ट बुक में आसानी से मिल जाएगा। ओके चलो ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं।
अब हमारा चैप्टर नंबर सिक्स पर आ जाएंगे हम। Chapter number six, Indian struggle against colonialism. First, Rabindranath gave up his title sir. तो हमने पढ़ा है, ये टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छे से पढ़ा है। अगर आप लोगों ने टेक्स्ट बुक पढ़ा होगा तो आपको फ़ौरन याद आ जाएगा सब। ओके, सो ये हमने लिख दिया। And then second, discuss Gandhi ji role in the following. First, Champa Champaran Satyagraha, second Rowlatt Act, third non cooperation movement, fourth salt satyagraha, and then E quit India movement. Okay, तो ये गांधी जी का भी हमें पीछे क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है। अगर आप एक्सरसाइज पढ़े हो तो आप लोगों को ये नहीं मिलेगा, लेकिन आप अगर थोड़ा सा अपनी इंटेलिजेंस का यूज़ करके देखोगे तो ये टेक्स्ट बुक में आपको ज़रूर मिल जाएगा, फॉर श्योर मिल जाएगा। मैंने खुद ने पहले देखा है, अगर ये टेक्स्ट बुक में नहीं होता तो मैं आप लोगों को बता देती, लेकिन ये है तो ये आप लोगों को खुद ही सर्च करना है। ओके, चलो ठीक है, मैं आप लोगों को बोल रही हूँ ना, अगर आप लोग ऐसे ढूंढोगे ना तो आप लोगों को पता भी चलेगा कि ये कौन से चैप्टर का है एंड ये कहाँ का टॉपिक है। अच्छा, फिर ये तो मैंने पढ़ा है, आप लोगों को जेन्युइनली ऐसा लगेगा कि हाँ ये तो मैंने पढ़ा हुआ है, ये तो मुझे आता है, बस थोड़ा सा रिवाइज़ करना है, क्योंकि ये तो मैंने वन बाय वन करके लाइन पढ़ा था। जब एक्सप्लेनेशन होता है, जब आप अगर खुद से पढ़ते हो तो आपने फॉर श्योर पढ़ा है, बस आप लोगों को थोड़ा सा याद करना है कि हाँ मैंने पढ़ा हूँ, अब थोड़ा रिवाइज़ करना है। ओके, बस और कोई बात नहीं है। चलो ठीक है। So chapter number 7, decolonisation to political integration of India. First, Kashmir got special status under article 370। हम्म, तो हमने ये पढ़े, ये हमें टेक्स्ट बुक के बीच में मिल जाएगा। सेवेंथ लेसन में आप अगर चेक करोगे तो ये आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये पीछे के क्वेश्चन नहीं है। Now chapter number seventh, second question, operation Polo was start in Hyderabad. Okay, hmm, now third, ultimately the princely state of Hyderabad was merged in India. Chapter seven में से ओनली थ्री क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो चैप्टर को भी देखो इतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया, वो चैप्टर का वेटेज भी नाइन है। मैंने आप लोगों को शुरू में भी बोला कि इससे पहले जो मैंने चैप्टर का वेटेज अपलोड किया वो देख लो, वो बहुत मैटर करता है, क्योंकि अगर आप लोगों का पढ़कर नहीं हुआ तो जो इंपॉर्टेंस चैप्टर है जिसके ज़्यादा मार्क्स है, यानी कि चैप्टर नंबर वन जिसको टेन मार्क्स है, जिससे टेन मार्क्स से पूछा जाएगा क्वेश्चन, टेन मार्क्स के क्वेश्चन पूछा जाएगा चैप्टर वन से, चैप्टर टू से, चैप्टर एट से एंड चैप्टर यस चैप्टर फोर से भी। हाँ, मुझे इतना याद नहीं है, बट मैंने वीडियो बनाया है, मैंने देखा है तो मुझे पता है, मैंने लोगों को बताया है तो सो आप लोग वो देख लो, फिर आप लोगों को सब समझ आ जाएगा। तो चैप्टर सेवन का बस वेटेज कितना है, नाइन मार्क्स है, और इसलिए इसमें कुछ ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं है, इतने ही थे तीन जो हमने वन बाय वन सारे देख लिए। Okay, now chapter number eight, world wars and India.
League of Nation, ये first question. Second, explain the impact of World War 2 on India. Third, the Treaty of Versailles had the seeds of Second World War. The text does not have any comment to this effect. And this one, Second World War and India. ठीक है, तो ये चार क्वेश्चन भी अच्छे से प्रिपेयर कर लो। Chapter number 8 world war and India जो है हमारा, उसमें से भी बहुत क्वेश्चंस पूछे जाएगा एग्जाम में, बहुत क्वेश्चन, क्योंकि वर्ल्ड वॉर, और देखो ऐसा नहीं है कि आप लोग अभी ये पढ़ रहे हो बस ट्वेल्थ तो पूछा जाएगा, हर जगह आपको वर्ल्ड वॉर दिखेगा। आपको बचपन से लेके बड़े होने तक, जब तक आपकी एजुकेशन कंप्लीट ना हो जाए, अगर आप history से ही पढ़ोगे तो पूछा ही जाएगा। सो वर्ल्ड वॉर वाला बहुत मैटर करता है, आप लोग वो बहुत अच्छे से पढ़ लो चैप्टर नंबर 8 भी। चलो ठीक है, चैप्टर नंबर 9 वर्ल्ड डीकोलोनाइजेशन, इसके हमें दो क्वेश्चंस पूछ लिए हैं। ये चैप्टर का भी देखो वेटेज बहुत कम है, वेटेज सिर्फ इसका 8 है और इसमें से कुछ ज़्यादा इतना पूछा भी नहीं जाएगा, सिर्फ 8 मार्क्स है, तो थोड़े बहुत ही क्वेश्चन आएंगे तो फिर भी। लेकिन ये Bandung conference and and second question concept of African unity, इसमें से शॉर्ट नोट, ये दोनों में से शॉर्ट नोट आने के बहुत चांसेस है, ऐसे पूछे जाते हैं हर बार। ओके, सो ये दोनों को भी बहुत अच्छे से जितने मैंने बताए वो देखो। पहले तो अगर आप पूरी की पूरी बुक अगर पढ़े हो ना तो ये सब आप लोगों को ऑलरेडी याद ही होगा, ठीक है, ये सब आप लोगों को ऑलरेडी होगा कि हाँ ये तो मैंने पढ़ा ही है। ओके, सो इसमें कोई इतना टेंशन मतलब कि इतने ये अलग से क्वेश्चन के सारे टेक्स्ट बुक के हैं। अगर आप लोगों ने टेक्स्ट बुक पढ़ा है तो बस हो गया, आप लोग सफल हो। ओके, चलो ठीक है, अभी चैप्टर नंबर 10 देख लेते हैं। Chapter number 10 cold war and India. So chapter number 10 में हमें 3 क्वेश्चन पूछा जाएगा इंपॉर्टेंस में, world war, second non alignment movement and third SAARC has achieve success in some field. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लो, ठीक है, ये पूछा जाएगा, बहुत चांसेस है कि ये पूछा जाएगा। ओके, यूजुअली हर बार पूछा जाता है ऐसा कुछ सार्क से रिलेटेड। ओके, सो चलो चैप्टर नंबर 10 भी हम लोगों ने देख लिया, अब हमें आगे बढ़ना है चैप्टर नंबर 11 की तरफ। सो क्या है chapter number 11, India transform part 1। India transform part 1 में जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है गिव इंफॉर्मेशन अबाउट, देखो अबाउट में के लिए स्पेस नहीं हुआ है, वो पीडीएफ में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया होगा, but give information about the right of information act and then ये वन बाय वन करके ये तीनों चीज़ हमें एक्सप्लेन करनी है। ओके, और ये भी देखो, ये जो लास्ट क्वेश्चन हमें पूछा जाएगा एग्जाम में आंसर इन डिटेल, उसमें ये आ सकता है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये वाला आएगा, ऐसे ही यूजुअली क्वेश्चंस पूछते हैं एंड में। ओके, सो इसको बहुत अच्छे से पढ़ लो। Now this one Second question, the youth policy of government of India. देखो आप लोग यूथ हो तो यूथ से रिलेटेड चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, इसलिए वो लोग भी ऐसी चीज़ें डालते हैं। ओके, कि आप लोगों को पता हो कि यूथ के लिए क्या-क्या आप लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज़ है, क्या-क्या फैसिलिटीज़ है। ओके, now सी, मैं भी यूथ ही हूँ एक्चुअली, या सो सी, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट नोट में आ सकता है। ओके, चलो ठीक है। Now last chapter, chapter number chapter number twelfth, India transform part two, first eradication of polio, ये भी शॉर्ट नोट में आएगा। Okay, and now this question, last question, which program and facilities are created by the Ministry of Tourism of the India government to attract tourist? ये देखो इतना इजी क्वेश्चन है ना, इतना इजी है कि आप लोग नहीं भी पढ़ोगे तो कोई भी अपनी मर्जी से लिख सकता है। हमें ये बचपन से पूछा जा रहा है टूरिज्म का, हमने ज्योग्राफी में सेवन एट स्टैंडर्ड से ही पढ़ा। तो अगर कोई बच्चा फेल भी हो रहा है तो वो ऐसे मार्क्स को कवर करके वो बिल्कुल पास हो सकता है, बिल्कुल पास हो सकता है फॉर श्योर। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस फिर भी आप लोग छोड़ो मत, क्योंकि अगर फोर मार्क्स है इसके तो आपको फोर के फोर मिलने चाहिए। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे पूछे ही जाता है ताकि बच्चा पास हो जाए। कोई भी किसी को फेल नहीं करना चाहता, वो भी चाहते हैं कि हमारा कंट्री एजुकेटेड रहे, हमारा यूथ एजुकेटेड रहे। ओके, सो इसीलिए वो लोग ऐसा करते हैं कि पास हो जाए सब। तो ऐसे क्वेश्चन टूरिज्म वाले पूछे ही जाते हैं जो बहुत ईजी होते हैं। ओके, सो चलो ठीक है, मैंने आप लोगों को बता दिया है ट्वेल्थ चैप्टर के वन बाय वन करके कि जो भी इंपॉर्टेंट थे आप लोग वो पढ़ लो। And all the very best, ज़्यादा टेंशन मत लो, सब कुछ हो जाएगा। बस लोग बोलते हैं कि बोर्ड बोर्ड बोर्ड, लेकिन आप लोगों ने टेंथ में बोर्ड दिया ना, बट येस ट्वेल्थ के बोर्ड्स टफ होते हैं because इसके बाद आप लोग प्रोफेशनल कोर्स करते हो। ओके, ऐसा नहीं है कि आप लोग स्कूल जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो, नहीं, इसके बाद बहुत बच्चे जॉब में लग जाते हैं, बहुत बच्चे इंजीनियरिंग करते हैं, बहुत बच्चे डॉक्टर बनते हैं ना। तो इसके लिए आप लोगों का आईक्यू थोड़ा हाई होना चाहिए, इसीलिए वो थोड़ा हार्ड पेपर होते हैं टफ के, तो एकदम भी लाइट नहीं लेना है। इसीलिए अपना मतलब बैलेंस मैनेज करके रखो, ना ज़्यादा डरो और ना ज़्यादा ऐसा रहो कि नहीं मैं तो कर लूँगा, नहीं, ऐसा भी नहीं होता है, इतना हम सबको पता है। ओके, तो आप लोग बस मेहनत करो, सक्सेस आपको खुद मिलेगी। Okay, so all the very best for your board exams. And अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड या मेरे कोई भी, भी वीडियो से रिलेटेड या बोर्ड से भी रिलेटेड, तो मुझे पूछो, मैं आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बता दूंगी। ओके, सो अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो please do like share and subscribe, और अपने दोस्तों में शेयर कर दो यार। ओके, चलो ठीक है, बाय।